स्वागत है आपका एक बर फिर से हमारी यूटूब चानल निव एंडॉइड एप में आज की यह वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग चाहते हैं कि हम किसी से कॉल पर जब बाते करें उसी वक्त अगर हमेरे नंबर पे कोई तीसरा वैक्ती कॉल करें तो कॉल बी जी ना बताए जी हाँ फ्रेंड बहुत से लोग क्या करते हैं कि रात में अपने गर्फ्रेंड से या अपने दोस्त से रात को बाते करते हैं लंबी लंबी बाते करते हैं और उसी वक्त वो सोचते हैं कि मेरे नमबर पर कोई घर का कोई भी सदस से कॉल करें तो जो मेरा नमबर है बीजी ना बताए बीजी ना बता कर कॉल लगे ही नहीं या कबरिज छेते से बाहर बताए यदि ऐसा चाहते हैं तो आपको बिना किसी application क को इंश्ट्रॉल किये आपको सिर्फ अपने मोबाईल के सेटिंग में जाकर एक सेटिंग कर देना है यह सेटिंग करने के बाद में आपका फोन कभी भी आप किसी से बात करेंगे तो आपका कॉल वी जी नहीं बताएगा आज कि इस वीडियो में यही बताने वाला हूं, तो फ्रेंड यादि आप जानना चाते हैं, सीखना चाते हैं, कि आखिर वो कौन्ची ट्रीक है, तो उसके लिए हमारी इस वीडियो के साथ सुरू से लेके अंग तक बने रहे हैं, तो आईजे दोस्तों वीडियो का सुरू करते हैं, आप लोगों से क्रिक वेश्ट है कि वीडियो को लाइक नहीं किये हैं, तो वीडियो को यहां से लाइक कर दिजे, और साथी साथ आप लोगों ने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं, तो निव एंड़ अपडेट चैनल को यहां से लाल रंग के सस्क्राइब बटन को दबा के चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए बगल में घंटी का बटन है घंटी का बटन में दबा के all के उपर में क्लिक कर दिजिए ताकि हम जो भी वीडियो बनाए उसका notification आप तक पहुंच सके और यहां पे नीचे comment box है comment box में आना है और आपको एक comment करना है comment में दोस्तों आप nice awesome या आप अपना नाम कुछ भी लिख सकते हैं ताकि दोस्तों हमें पता चल जाए कि आप हमें comment करते हैं और उस comment को दोस्तों हम like देते हैं और हट देते हैं तो इतना भी इष्टे 미्स मत किजिएगा और जो मैं कहूंगा वह ध्यान से सुनिएगा. नहीं तो आप यह स्ट्रिक को यूज नहीं कर पाएंगे. तो friends सबसे पहले आपको अपने phone की setting पर चले जाना है और setting को on करना है. जब setting को on करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे search setting का option दिखेगा तो आपको यहाँ पे search setting पर click करना है तो आपको यहाँ क्या click करना है आपको यहाँ पे click करना है शिरिफ call forwarding लिखना है आपको यहाँ पे call forwarding लिखना है ध्यान से वीडियो को देखिएगा आपको call forwarding नहीं बता रहा हूँ आपको call forwarding लिखना है यहाँ call forwarding setting आएगा उस पर click कर देना है अब जैसे ही click करेंगे तो आपके phone में यदि दो sim होंगे तो दोनों sim आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा आप किस sim पर स्ट्रिक को लगाना चाहते हैं याँ जिस sim से बाते करेंगे उसी sim पर ट्रिक लगेगा तो मैं यहाँ Geo पर लगाना चाहता हूँ यहाँ पर arrow का option है arrow पे click कर देना है अब जब यहाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर voice और video का option दिखेगा तो आपको यहाँ पर बात करते समय लगाना है तो बात यानि वाइस सेलेक्ट कीजिए यदि वीडियो कॉलिंग करते समय लगाना है तो वीडियो सेलेक्ट कीजिए तो मुझे वाइस पर लगाना है तो वाइस पर क्लिक कर देना है जब वाइस पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको यहां पर number when bg का एक option आएगा यहां पर एक number डालने के लिए कहेगा अब ध्यान से सुनने और समझने वाली बात यहां पर है दोस्तों यह trick तब काम आएगी जब आप किसी से बाते कर रहे हैं और उसी वक्त कोई आपको तीसरा वैक्ती call करेगा तो आप यह trick की use कर सकते हैं यहां पर आपको क्या करना है कि आपको यहां पर एक mobile number डालना है mobile number आपको वही डालना है जो mobile number हमेशा के लिए बंद हो गया है यानि कि आपका कोई phone था या ऐसा कोई number है आपके पास जो हमेशा के लिए बंद हो गया है उसी mobile number को आपको यहां पर डालना है क कि दूसरे का number डालेंगे तो आपके बीजी होने पर कोई call करेगा तो आपका जो call है वहाँ पर चला जाएगा जिसका आप यहाँ पर number डालेंगे तो मेरी ब्यात धियान से आप सुन लिजे कि आपको यहाँ पर वही number डालना है जो number हमेशा के लिए बंद हो गया है तो आप कह यहाँ पर डाल कर save कर देना है यदि आपके पास ऐसा कोई number नहीं है तो आपको यहाँ पर क्या करना है धियान से मेरी कुबात को सुनिए यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है कि आपके घर में कोई मालीजे एक घर के अंदर में दो तीन phone तो होते ही होते होंगे आपके पास मालीजे दो सीम है, तो आपको यहां पर क्या करना है, दो फोन है, तो उस फोन का नंबर आपको यहां पर डाल देना है, ठीक है, मालीजे आपके पास दो फोन है, इस फोन में मालीजे एक सीम लगा है, एक फोन और आपके पास है, उसमें भी एक सीम लगा है, तो उसका न नमबर आप यहां पर डाले हैं उसी नमबर पर कॉल चला जाएगा और तीसरा वैक्टी यह समझेगा कि लग रहा है कि कॉल नहीं उठा रहा है क्योंकि आपने यहां पर बीजी के समय पर नमबर डाल दिया है जिसकी वज़ा से कॉल आपके दूसरे फोन पर जाएगा और आप आराम से बाते कर सकते हैं तो मैंने आपको दोनों ट्रीक बता दिया है यदि कोई नमबर है डेट नमबर है तो डेट नमबर डाल दीजिए यदि आपके पास डेट नमबर नहीं है तो आपके पास दो फोन है तो दूसरे फोन का नमबर डाल दीजिए दोनों केस में आपको नमबर वीजी नहीं बताएगा आप रात भर किसी से बाते करना है कीजिए और जब बात पूरी हो जाए तो आपको फिर से क्या करना है कि इसी option पे आना है और जो नमबर आपने मालो कि आपने यहाँ पे कोई एक नमबर डाल दिया डालने के बाद सेव कर देंगे तो उस परना काम करकर यहाँ से नमबर को हटा भी देना है तो इसी तरीके से आप इस क्रिक को यूज कर सकते हैं इससे आपको यही फायदा होगा कि आप रात में किसी से भी बाते करेंगे कोई तीसरा वैक्ती कॉल करेगा तो उसका जो फोन है वीजी नहीं बताएगा और आराम से रात भर बाते कर सकते हैं तो आप समझी के होंगे कि मैं आप लोगों को क्या समझा रहा था यदि वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दिजेगा चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनलों को जिरू सस्क्राइब कर लिजेगा तब तक के लिए चैन